नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस प्लेटफॉर्म पर जहां हम Vision IAS की मंथली Magazine को कवर कर रहे हैं। इससे पहले हमने मई, जून और जुलाई तीन माह की मंथली Magazine को कवर किया है और उसका प्रॉपर वीडियो मैंने यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। तो इस बार इस अब हम चालू करने जा रहे हैं अगस्त माह की मंथली Magazine को, तो इसको हम देखेंगे और इससे रिलेटेड जितने भी current affairs की न्यूज़ हैं, है ना, उन सबको पढ़ेंगे। और जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि मैं लाइन टू लाइन कवर करने की कोशिश करता हूँ, जिससे ये रहे कि अगर आप वीडियो ना भी देख पाए तो सुन के भी आपका एक तरह से कह सकते हैं कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो इस ये मेरी कोशिश रहती है। और साथ ही साथ मैं ये भी कोशिश करता हूँ कि आपको जो फैक्ट रहते हैं और जो इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है उन्हीं को पढ़ाऊँ, बाकी चीज़ों को एकदम नेग्लेक्ट करते हुए चलूँ, है ना। और साथ ही साथ क्या रहूँ कि अपनी तरफ से भी जितना ऐड कर सकूँ कि हाँ ये न्यूज़ या फिर इससे रिलेटेड जो जानकारी है आपके लिए ज़रूरी है। वैसे इस Magazine में पूरी प्रॉपर दिए रहती है पूरी जानकारी, कहीं अलग से तो इसमें कुछ करना नहीं पड़ता, पर फिर भी अगर जितना हो सकेगा मैं ऐड करने की कोशिश करता हूँ ताकि आप लोगों को उसका लाभ मिल सके और साथ ही साथ आप लोग इसका फायदा भी उठा सकें। तो चलिए आज की क्लास शुरू करने से पहले हम विषय सूची देख लेते हैं, कौन-कौन से हमको आज के टॉपिक क्लियर करने हैं। तो, तो विषय सूची में हमारा जो आज का पहला टॉपिक है वो है राज्य व्यवस्था एवं शासन। तो इसको हम लोग देखेंगे, है ना। तो इससे जितने भी राज्य व्यवस्था Polity एंड गवर्नेंस में जितने भी करंट की न्यूज है, जैसे डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम आया है ना, ताकि डिजिटल जो डेटा होते हैं पूरे एक तरह से देश में लोगों के, उनको एक तरह से संरक्षण किया जाए ताकि कोई थर्ड पार्टी या फिर कोई स्पैमर उसको चुरा ना सके, क्योंकि उससे क्या होगा, डेटा लीक हो जाने से लोगों की निजता का भी हनन हो जाता है, साथ ही साथ उनकी प्राइवेट जानकारी लीक हो जाती है, जिससे उन पर बहुत बड़ा खतरा हो जाता है। तो ये जो आया है 2023 में इसका डाटा प्रोटेक्शन एक्ट, उसको हम देखेंगे। साथ ही साथ भारत के आपराधिक कानूनों में क्या-क्या सुधार किए गए हैं ना, वर्तमान समय में अपराध बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और डिजिटलाइज भी हो गए हैं, तो इस हिसाब से कैसे उसमें सुधार किया गया है ना। भारत की न्याय संहिता 2023 में क्या बदलाव है, क्या कैसे किए गए हैं, नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य विधेयक, है ना, इन सभी में क्या बदलाव किए गए हैं, कितना किया गया उसको देखेंगे। और साथ ही साथ मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त नियुक्त विधेयक 2023 इसको जो लाया गया है, इसमें रिलेटेड चुनाव आयुक्त के एकदम नियुक्त की सेवा शर्तें, उनकी पदावधि को क्या बदलाव किए गए हैं, इनको देखेंगे। चुनाव प्रक्रिया सुधार के पहलू, एकल मतदाता सूची और चुनाव में नामांकन दाखिल करते समय गलत घोषणाएं, जिनसे क्या होता है कभी-कभी आपका चुनाव पत्र भी रद्द हो जाता है, है ना, आपकी चुनाव लड़ने की अर्हता भी खत्म कर दी जा सकती है। तो इन सब में हम देखेंगे। और साथ ही साथ जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन 2023 आया है, क्योंकि आपको तो पता है कि दिल्ली में केंद्र और राज्य का कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है कि कहाँ केंद्र का वर्चस्व रहेगा, कहाँ राज्य सरकार को वर्चस्व रहेगा, लोगों के आ, मतलब सरकारी अधिकारियों के ट्रांसफर में, पुलिस में। तो इसके लिए रिलेटेड लेके क्या हुआ कि इसमें जो संशोधन आया 2023 में उसको हम देखेंगे। Non confidence no confidence motion जो लाया जा रहा है, मध्यस्थता विधेयक है, है ना, मीडिएशन मीडिएशन बिल 2023 लाए गए हैं। और सेलिब्रिटीज, इन्फ्लुएंसर और वर्चुअल इन्फ्लुएंसर के लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि वर्तमान समय में आप देख रहे हैं कि गली का हर बच्चा इन्फ्लुएंसर बनने की कोशिश करता है, है ना। तो इसमें क्या है कि आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन लाए हैं, जिससे क्या होगा कि आप इन्फ्लुएंसर बने लेकिन उससे लोग इन्फ्लुएंस हो, ये नहीं कि आप बॉडी डबल बॉडी दिखा के या फिर जैसे आजकल करते हैं तो उस हिसाब से, तो उसका रूल्स एंड रेगुलेशन आए हैं। जन्म मृत्यु पर पंजीकरण संशोधन नियम आया है। तो ये हमारे मेन टॉपिक हो गए। उसके बाद संक्षिप्त सुर्खियां हैं, तो इनको देखते हुए हम आगे बढ़ेंगे। तो हमारा आज का जो पहला टॉपिक है डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम, इसको हम देखेंगे और यहीं से अपनी शुरुआत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Polity गवर्नेंस हमारा जो पहला टॉपिक है डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम 2023। तो ये डीपीडीपी है क्या, इसको हम देखेंगे। तो इसके जरिए क्या होता है, कम से कम व्यवधान के साथ डेटा सुरक्षा से जुड़े कानून को लागू और डेटा फ्यूजरीज द्वारा डेटा के उपयोग तरीके में जरूरी परिवर्तन सुनिश्चित किया गया है ना। इससे भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था और उसके इनोवेशन इकोसिस्टम को बढ़ावा मिलेगा, है ना। ईज ऑफ लिविंग, जीवन जीने में सुगमता और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, व्यवसाय करने की सुगमता को भी बढ़ावा देगा। तो ये हमारे हिसाब से एक मोटो होता है डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण के लिए, है ना। तो इसकी पृष्ठभूमि में देखेंगे तो ये क्या है कि 2017 में सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट ने के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघवाद में निजता को मूल अधिकार के रूप में मान्यता दी। तो ये क्या था, एक बहुत बड़ी ये कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की बात थी, तो इसमें ये बताया गया था, है ना। तो इसके बाद क्या हुआ था कि न्यायमूर्ति श्री कृष्ण की अध्यक्षता वाली समिति ने क्या किया था कि 2018 में जो व्यक्तिगत डेटा संरक्षण था इसके विधेयक की शुरुआत की थी, है ना। इसका मसौदा दिया था, जिससे क्या हुआ था कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा इसका एक समिति का गठन किया गया था। और बाद में फिर क्या किया गया था कि इस मसौदे को संशोधित किया गया, है ना, और इसे व्यक्तिगत डेटा संरक्षण विधेयक 2019 के नाम से संसद में इसको पेश किया गया था, है ना। तो ये हुआ था। इसके बाद क्या किया था कि इस विधेयक को संसद के दोनों सदनों में, है ना, संयुक्त समिति जेपीसी के पास भेजा गया, है ना। फिर इसमें जो बदलाव किए गए, जो संशोधन किए गए, उनका हवाला देते हुए 2022 में सरकार ने पीडीपी विधेयक 2019 को वापस ले लिया था। फिर मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने क्या किया था कि जनता की राय जानने के लिए डीपीडीपी विधेयक 2022 का एक मसौदा फिर से जारी किया गया, है ना, जिसमें क्या हुआ कि अब संसद ने पारित होने के बाद डीपीडी अधिनियम 2023 बन गया। तो ये ऐसे नॉर्मल ये था। तो इसके बारे में हम थोड़ा देखेंगे कि ये डीपीडीपी है क्या, है ना। तो ये क्या है, डिजिटल व्यक्तिगत डेटा की प्रोसेसिंग को विनियमित करता है, है ना। तो कौन कौन से डेटा को कहाँ कितना वो करना है, है ना। ऐसे व्यक्तियों के व्यक्तिगत डेटा संरक्षण के अधिकार को सुनिश्चित करने का प्रावधान किया गया है ना। केवल वैध उद्देश्यों के लिए डेटा की प्रोसेसिंग की जाएगी। वह डेटा जिसके द्वारा किसी व्यक्ति की पहचान की जा सकती है व्यक्तिगत डेटा कहलाता है, है ना। यह अधिनियम निम्नलिखित प्रावधानों के द्वारा व्यक्ति डिजिटल व्यक्तिगत डेटा का संरक्षण करता है। तो इसमें पहले क्या आता है, डेटा प्रोसेसिंग के लिए फिडुशरी, है ना। डेटा प्रोसेसिंग क्या प्रक्रिया है जिसमें रॉ डेटा को इकट्ठा किया जाता है और उसे उपयोगी जानकारी में बदल दिया जाता है। तो ये बहुत ही खतरनाक चीज है। यह डेटा प्रिंसिपल या डेटा स्वामी के अधिकार और कर्तव्य को भी निर्धारित करता है, साथ ही साथ उल्लंघन के लिए वित्तीय दंड का भी यह प्रावधान देता है। तो इसमें जो अधिनियम के लिए मुख्य प्रावधान क्या क्या हुआ था कि ये किस पर लागू होगा, तो इसमें क्या था कि इसके प्रावधान भारत में डिजिटल व्यक्तिगत डेटा की प्रोसेसिंग पर लागू होंगे, है ना। इस अधिनियम से प्रावधान क्या होंगे कि व्यक्तिगत उद्देश्य के लिए प्रोसेस व्यक्तिगत डाटा, है ना, प्रिंसिपल डाटा खुद अपना डेटा सार्वजनिक रूप से उपलब्ध कराता है। तो यह और सहमति में क्या होता है कि प्रोसेस किया गया जाता है तो वो केवल वैध उद्देश्यों के लिए होता है, है ना। किसी भी समय अपनी सहमति वापस लेने का इसमें अधिकार होता है। तो ये अपना जो अधिनियम का मुख्य विशेषता है। और साथ ही साथ क्या है, डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड जो है इंडिया का, उसमें क्या किया है, इसका केंद्र सरकार द्वारा डीपीबीआई के गठन का प्रावधान किया गया है। तो इसमें क्या होगा कि ये नियमों के अनुपालन की निगरानी करेगा, आवश्यक उपाय करने के लिए डेटा फिड्यूसरी को निर्देश देगा, साथ ही साथ प्रभावित व्यक्तियों द्वारा की गई शिकायतों की सुनवाई भी करेगा, है ना। बोर्ड के सदस्यों को दो वर्ष के लिए नियुक्त किया जाएगा और वो पुनर्नियुक्ति के पात्रदार होंगे। तो इसको आप जान सकते हैं, क्या पता पूछ सकता है प्रीलिम्स में, है ना। और तो साथ साथ ही साथ क्या है कि data protection board of India के किसी भी निर्णय के विरुद्ध दूर संचार विवाद निपटान और अपीली न्यायाधिकरण, है ना, टीडीएसएटी में अपील की जा सकेगी। तो ये प्रावधान दिया गया है। और क्या है, डेटा प्रिंसिपल के अधिकार और कर्तव्य में बताया गया है इसमें, जिसमें क्या होता है कि व्यक्तिगत डेटा को सुधारने और हटाने की मांग की जा सकती है। मृत्यु या क्षमता की स्थिति में अधिकारों का उपयोग करने के लिए किसी व्यक्ति को नामित करने का अधिकार है। डेटा फिजिशरी के दायित्व देखेंगे तो इसमें क्या होता है कि डेटा की सटीकता और पूर्णता सुनिश्चित किया जाता है, उसे संरचनात्मक उपाय किया जाता है और डीपीबीआई के व्यक्तिगत प्रभावित व्यक्तियों को सूचित किया जाता है। तो ये हो जाएगा। और साथ ही साथ क्या है कि महत्वपूर्ण डेटा फिड्यूसरी, इसमें क्या होगा कि संवेदनशील व्यक्तिगत डेटा का प्रबंधन होगा, डेटा प्रिंसिपल को नुकसान होने का जोखिम रहेगा। साथ ही साथ भारत की संप्रभुता और अखंडता, राज्य की सुरक्षा, चुनावी लोकतंत्र और लोक व्यवस्था पर प्रभाव डालने की संभावना है। तो ये है। और साथ ही साथ इसमें और क्या प्रावधान दिया गया है कि अधिनियम के तहत कुछ छूट भी दी गई है ना, जिसमें क्या होगा कि अनुसंधान, संग्रहण और सांख्यिकी उद्देश्यों के लिए इसमें क्या होगा कि डेटा प्रिंसिपल और अधिकार के डेटा फिड्यूसरी के दायित्व में कुछ मामले में लागू नहीं होंगे, स्टार्टअप्स में नहीं लागू होगा, कानूनी अधिकारों और दावों को लागू करने के लिए नहीं होगा, न्यायिक और विनियामक संबंधी कार्य के लिए ये लागू नहीं होगा। तो इस तरह इसमें व्यक्तिगत दिया गया। बालकों के व्यक्तिगत डेटा की प्रोसेसिंग दी गई है ना, भारत के बाहर व्यक्तिगत डेटा का हस्तांतरण, जिसमें क्या है कि सरकार प्रतिबंधित देशों को छोड़कर बाकी भारत के बाहर व्यक्तिगत डेटा के हस्तांतरण की अनुमति देता है। जुर्माने में क्या है कि बच्चों के संबंधित दायित्वों को पूरा न करने पर 200 करोड़ रुपए का जुर्माना और डेटा के उल्लंघन रोकने के लिए सुरक्षात्मक उपाय न करने पर 250 करोड़ रुपए का जुर्माना किया गया है। तो ये अपना जो डीपी डी, डीपीडीपी है उसमें ये कह सकते हैं कि प्रावधान दिए गए हैं। इसकी सीमाएं क्या है कि मूल अधिकारों का उल्लंघन है ना, इसके कारण जितना आवश्यक है उससे डेटा का कलेक्शन, प्रोसेसिंग और रिटेंशन बनाए रखना हो सकता है। अपर्याप्त सुरक्षा उपाय किया जिस होते, ये सीमाएं हैं इसकी। मुआवजे का प्रावधान नहीं दिया गया कि अगर कुछ गलत हो जाता है तो उसमें क्या आपको दिया जाएगा।
शिकायत निवारण के लिए जटिल दृष्टिकोण है, है ना। भारतीय डेटा संरक्षण बोर्ड के समय से इसका शिकायत नहीं निपटारा हो पाता है, जिससे क्या होगा, इस बोर्ड में भी समाधान नहीं होते, है ना। आरटीआई से छूट है, अस्पष्ट परिभाषा है और साथ ही साथ कुछ अधिकारों का कोई प्रावधान नहीं दिया गया है। तो आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि इसमें सुधार के लिए कि सीमा पार जो डेटा संग्रहण किया जाता है उस पर सुधार किया जाए, सीमा पार डाटा संग्रहण न किया जाए, जिससे क्या होगा कि अपना एक तरह से कह सकते हैं कि जो डाटा चोरी होने का खतरा है वो कम हो जाएगा। डेटा अधिकार में डेटा पोर्टेबिलिटी का अधिकार और भुला दिए जाने का अधिकार दिया जाना चाहिए, दुरुपयोग को रोकना चाहिए, समय अवधि तय करनी चाहिए, जिससे क्या होगा कि डेटा को हटाने के लिए एक निश्चित समय सीमा भी तय करनी जरूरी हो जाती है। तो ये इसका प्रावधान है, है ना। तो ये जनरल डेटा संरक्षण विनियमन इसके बारे में बताया गया है और डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण नियम 2023 के बारे में बताया गया है। तो ये उतना जरूरी नहीं है, बस जो जरूरी था वो मैंने आपको बता दिया है। तो इसमें कुछ ही जरूरी, क्योंकि क्या होता है कि ज़्यादातर जो न्यूज होती है वो आपके कह सकते हैं कि मेंस के लिए जरूरी हो जाती है, पर अभी आपको फोकस काहे के लिए करना है, प्रीलिम्स के लिए, क्योंकि मेंस में क्या होता है कि आप तो क्लास लेके भी उसका डाटा क्लियर कर देते हैं, बट लेकिन जहाँ तक मेंस की बात आती है, प्रीलिम्स की बात आती है, उसमें लोग धोखा खा जाते हैं। तो हमारा जो आज का दूसरा टॉपिक है वो भारत के आपराधिक कानून में सुधार। तो इसमें क्या किया गया है कि जो आईपीसी है 1860 की जगह भारतीय न्याय संहिता 2023 लाया गया, जो एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अभी भी हम अंग्रेजों के जमाने का औपनिवेशिक शासनकाल के कुछ कानूनों को नियमों के तहत चल रहे हैं, तो उनको हटाना, ओवररेट करना और नया कुछ क्या होता है कि 1860 में जो लाया गया था तब की मौजूदा परिस्थितियां अलग थी, लेकिन वर्तमान समय में परिस्थितियां अलग है। हर तरफ डिजिटलाइजेशन चल रही है ना, और जो अपराध हैं वो आपराधिक अपराध करने के तरीके भी बदल दिए, जो पुराने घिसे पिटे तरीके थे उनको हटा दिया गया है ना, नए तरीकों से करते हैं जिसका वर्णन भी नहीं मिलता है। तो जिस कारण से क्या है कि ये भारतीय न्याय संहिता में अपडेशन जरूरी था, जो लाया गया है ये भारतीय न्याय संहिता 2023 के नाम से। और सीआरपीसी जो है 1973 की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा 2023 लाया गया, ये भी एक बहुत अच्छी बात है, तो हम इसके बारे में थोड़ा देखेंगे। अब भारतीय साक्ष्य अधिनियम भी जो था 1872 की जगह इसमें भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 लाया गया है। अब हम देखेंगे कि इन विधेयकों की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ी, ऐसा क्या था कि इसमें संशोधन करना पड़ा, है ना। तो इसमें क्या है कि न्यायालयों में बड़ी संख्या में लंबित मामलों के निपटान है, है ना। जैसे आप वर्तमान समय में देख ही सकते हैं कि लगभग 4.7 करोड़ मामले लंबित हैं, लंबित हैं। तो क्या होता है कि इनमें सुधार के लिए या फिर इनके निपटान के लिए तो विधेयक लाना जरूरी था। समय पर न्याय प्रदान करने के लिए, है ना। जैसे आप देख सकते हैं कि विचाराधीन कैदियों लंबे समय में जेल में बंद है, और ऐसे कैदियों की संख्या लगभग 70% है। मतलब जितने भी कैदी बंद हैं जेलों में उसमें 70% सिर्फ विचाराधीन है, मतलब उनका जो कह सकते हैं कि उन पे जो केस लगा है वो अभी निश्चित नहीं हुआ कि हाँ इन्होंने ये काम किया ही है, ये अपराध की नहीं किया है।
दोष सिद्ध दर में वृद्धि है ताकि क्या हो कि लगभग 50% मामलों में अभियुक्त या अपराधी दोषी सिद्ध नहीं हो पाते, है ना, जिससे क्या होता है कि उन पर यही हो, हो जाती है कि विचाराधीन कैदी के रूप में रह जाते हैं। आपराधिक न्याय प्रणाली के विकास हेतु और औपनिवेशिक विरासत को समाप्त करने हेतु भी एक तरह से ये विधेयक लाना जरूरी था। तो ये हो गया। अब हमारा अगला टॉपिक है भारतीय न्याय संहिता 2023, है ना। तो ये भी इसमें जो लाया गया तो ये क्या है कि भारतीय दंड संहिता 1860 को भारतीय न्याय संहिता 2023 में प्रतिस्थापित किया जाएगा, जिससे क्या होगा कि देश में दंडनीय अपराधों के लिए जो है आईपीसी एक मौजूदा कानून है। तो इसमें सुधार करके क्या आ, क्या किया जाएगा, जैसे आप जानते ही हैं कि चार्टर अधिनियम 1833 के तहत विधान परिषद के रूप में एक अखिल भारतीय विधायिका की स्थापना की गई थी, है ना। तो उसमें क्या हुआ था कि 1834 में जो लॉर्ड थॉमस बेंग बैम्बी गठन मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम भारतीय विधि आयोग का गठन हुआ था, जिसमें क्या हुआ था कि आईपीसी का एक मसौदा तैयार किया गया था अठारह सैंतीस में, है ना। यह मसौदा क्या था, इंग्लिश कॉमन लॉ पर आधारित था। बाद में संशोधन हुए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारण आईपीसी को कानूनी रूप देने में देरी हुई, इसलिए 1860 में अधिनियमित हुआ और अठारह सौ बासठ में इसे लागू किया गया, है ना। तो स्वतंत्रता के बाद इसमें भी कई संशोधन किए गए, लेकिन इन सभी परिवर्तनों और संशोधनों ने एक जटिल कानून संहिता बना दी थी। तो क्या था कि ये जो भारतीय न्याय संहिता 2023 लाया गया, एक तरह से बहुत ही अच्छा काम किया गया। इस कानून का क्या लक्ष्य है, इस विधेयक का कानून व्यवस्था को मजबूत करना, कानूनी प्रक्रियाओं को सरल बनाना और मौजूदा कानूनों को आम जन की वर्तमान स्थिति के लिए प्रासंगिक बनाना, तो ये हो जाएगा। बस इसमें इतना जानना जरूरी था कि कब लाया गया था। अब जैसे इसमें है भारतीय नागरिक सुरक्षा 2023, तो ये क्या है कि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 में दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी 1973 को प्रतिस्थापित किया जाएगा, है ना। इस संहिता में भारतीय दंड संहिता 1860 की कई अधिनियमों के तहत निर्धारित अपराधों के लिए गिरफ्तारी, अभियोजन और जमानत की प्रक्रिया संबंधी प्रावधान किए गए थे। तो इसके पृष्ठभूमि में हम देखेंगे तो सीआरपीसी को सर्वप्रथम अठारह सौ बयासी में ब्रिटिश संसद द्वारा अधिनियमित किया गया था, है ना। और उसके बाद संशोधन हुए थे अठारह सौ अंठानवे में, 1923 में और 1955 में। तो ये आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव न्यूज बन जाती है, क्योंकि वर्तमान समय में देखा जाए तो आप देख ही सकते हैं कि जिस हिसाब से अपराध बढ़ रहा है और जो इसके नीति आयोग से और विभिन्न जो सरकारी रिपोर्टों से अपराध की जो कह सकते हैं कि न्यूज़ आ रही है, तो उसके तहत ये आपके लिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है। अब विधेयक के प्रमुख बिंदुओं पर नजर डालेंगे तो क्या है, ये विचाराधीन कैदियों की हिरासत को एक तरह से जमानत पर रिहा किया जा सकता है, इस वजह से इसमें लाना जरूरी है, है ना। इलेक्ट्रॉनिक मोड में सुनवाई की जाए ताकि जल्दी हो सके, त्वरित कार्रवाई हो, जिन विचाराधीन कैदी न रह पाए, जिन्होंने गलत किया है उनको सजा दी जाए, नहीं तो उनको बरी किया जाए। आरोपी व्यक्ति की मेडिकल जांच है, है ना, ताकि त्वरित रूप से कार्रवाई हो सके। फोरेंसिक जांच के लिए, हस्ताक्षर और उंगलियों की फिंगरप्रिंट के लिए और कार्रवाई के लिए कार्रवाई का समय सीमा पे संपूर्ण कराने के लिए, है ना। अपराधी की गैर मौजूदगी में सुनवाई हो सके, सजा के मामलों में भी राजनीतिक पर छूट हो, तो इसलिए इसमें दिया गया था। और संभावित प्रभाव क्या होगा इस, इस विधेयक के लाने से, मामलों का शीघ्र निपटान होगा, जैसे कि हमने पहले चर्चा की हुई है। प्रौद्योगिकी का एकीकरण होगा, पीड़ितों के अधिकारों में सुधार होगा, जांच प्रक्रिया में निष्पक्षता आएगी और हिरासत की अवधि में वृद्धि होगी, जिससे क्या होगा कि गिरफ्तार व्यक्ति को पुलिस हिरासत में भेजने की अवधि में वृद्धि की गई है इसमें। अब जो हमारा अगला है भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 है ना। तो साक्ष्य विधेयक क्या है, अठारह सौ बहत्तर को प्रतिस्थापित करेगा, है ना, जिसमें साक्ष्य स्वीकारते हेतु नियमों का प्रावधान दिया गया था। तो इसकी पृष्ठभूमि में देखेंगे तो इसे अठारह सौ बहत्तर में अधिनियमित किया गया था, है ना। इन साक्ष्यों के आधार पर न्यायालय किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है या निर्णय सुनाता है। ये एक मौलिक या प्रतिक्रियात्मक कानून नहीं होने के कारण साक्ष्य संबंधी कानून को विशेषण कानून, एडजेक्टिव लॉ कहा जाता है, है ना। और ये क्या है, मौजूदा कानून पिछले कुछ दशकों के दौरान देश में हुई प्रौद्योगिकी उन्नति के अनुरूप नहीं है। जैसे मैंने बोला कि जो कानून बने गए थे औपनिवेशिक काल में, तो उस परिस्थिति उस समय के अनुसार वो कानून बनाए गए थे, लेकिन वर्तमान समय बहुत ही आगे है, लगभग दो दशक, है ना, दो, दो सौ साल हो गए हैं इस बात को लेके। तो उसमें चेंजेस लाना जरूरी है और चेंजेस पूरी तरह से लाना जरूरी है, क्योंकि वर्तमान का युग प्रौद्योगिकी उन्नत के अनुरूप है, है ना। और पहले क्या था, इतनी प्रौद्योगिकी नहीं थी, डिजिटलाइजेशन नहीं था, तो उस हिसाब से वो नियम सही था, लेकिन वर्तमान समय में चेंजेस होना जरूरी था। विधेयक के प्रमुख बिंदुओं पर नजर डालेंगे तो यह है साक्ष्य के रूप में इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल रिकॉर्ड की स्वीकार्यता की जाएगी, ताकि जिन्होंने अपराध किया है उनका डेटा अपने पास रहा है और आगे अगर जरूरत पड़े तो तुरंत उसकी जांच की जा सके। मौखिक मौखिक साक्ष्य लिया जाएगा, है ना, संयुक्त तो सुनवाई होगी, तो इस तरह से इसमें लिया जाए। अब इसके इस चेंजेस से प्रभाव क्या पड़ेगा, ऐसे क्या क्या सुधार हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य के प्रयोग में वृद्धि होगी, निजता संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, तो इससे ये प्रभाव पड़ सकता है। हम निष्कर्ष में देखेंगे तो जैसे इसमें बताया गया है कि आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार की संभावना है ना, इसे प्रभावी ढंग से लागू करना और साथ ही साथ इसमें तालमेल बैठाना जरूरी हो जाता है। आपराधिक कानूनों में सुधार की सफलता तभी सुनिश्चित होती जब वह शुरुआत, निर्माण, कार्यान्वयन दृष्टिकोण से और नियमित निरीक्षण जैसे कठिन चरणों से गुजरेगी। तो ये हो गए इसके निष्कर्ष। हमारा जो अगला टॉपिक है वो मुख्य चुनाव आयुक्त, अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, सेवा शर्तें और पदोन्नति विधेयक 2023। ये जो अमेंडमेंट किया गया है ये चुनाव आयुक्त की पदावधि, उनके सेवा शर्तों के लिए ये विधेयक 2023 में प्रस्तुत किया गया। तो ये क्या है कि चुनाव आयोग का अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे को निरस्त कर दिया गया है, है ना। तो जिसमें क्या है कि इसका उद्देश्य क्या है, मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन ऑफ कमीशन और चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति, सेवा शर्तों, पदावनति को विनियमित करना। साथ ही साथ क्या होगा कि चुनाव आयोग के कार्य का संचालन और उससे संबंधित उसके अधीन आने वाले विषयों को, प्रक्रिया को स्थापित करने का प्रयास किया गया। तो वर्तमान प्रक्रिया के अनुसार अनुच्छेद 324 के अनुसार चुनाव आयोग एक मुख्य चुनाव आयुक्त और उतने ही अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं जितने राष्ट्रपति समय समय पर निर्धारित करता है, मतलब ये राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। इसका अनुवर्णवाल बनाम भारत संघवाद में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था, जब तक कोई कानून नहीं बनाया जाता तब तक भारत का राष्ट्रपति चीफ इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति करेगा।
और समिति की सलाह पर करेगा। तो इसमें कौन कौन से होंगे? प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष नेता, है ना। यदि कोई विपक्ष नेता नहीं है तो लोकसभा की संख्या में एक तरह से कह सकते हैं कि बड़े विपक्षी दल के नेता को स्वीकारा जाएगा और भारत के मुख्य न्यायाधीश। इन तीनों के समिति के सुझाव पर राष्ट्रपति चीफ इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति करेगा। तो ये जो विधेयक लाया गया है उसमें इसके मुख्य बिंदु पर नजर डालेंगे तो चयन समिति में क्या होगा, इसमें अब अध्यक्ष प्रधानमंत्री होंगे, सदस्य लोकसभा का विपक्ष नेता होगा और प्रधानमंत्री द्वारा नामित सदस्य के रूप में संघ सरकार का एक कैबिनेट मंत्री होगा, है ना। खोजबीन समिति के लिए क्या होगा, कैबिनेट सचिव द्वारा की जाएगी, जिसमें दो अन्य सदस्य होंगे जो केंद्र सरकार के सचिव स्तर के अधिकारी होंगे। अब chief election officer commission officer और इलेक्शन ऑफिसर के लिए क्या है, ऐसे व्यक्ति जो भारत सरकार के सचिव सचिव पद के समकक्ष रैंक पर हैं या ऐसे पद पर रह चुका है, तो उनको और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को अनिवार्य तौर पर चुनाव के प्रबंधन और चुनाव कराने का एक ज्ञान का अनुभव होना चाहिए। वर्तमान समय में देखा जाए तो हाँ, जो भी अधिकारी होते हैं उनको रहता ही है, क्योंकि वर्तमान समय में बहुत ही ज़्यादा वास्ट हो गया है चुनाव कराना, है ना, तो इस वजह से ऐसा लाया गया है नियम। पदावधि और कार्यालय में क्या आता है, छह वर्ष की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की जो भी पहले हो पद पर बने रह सकते हैं, है ना। चीफ इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन पुनर्नियुक्त के पात्र नहीं होते हैं, है ना। जब किसी ईसी और सीईसी को नियुक्त के रूप किया जाएगा तो उसका कार्यकाल ईसी और सीईसी के रूप में कुल मिलाकर छह वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। वेतन भत्ते और सेवा शर्तें कैबिनेट सचिव के समान होंगी, सीईसी और ईसी दोनों के, है ना। पद से हटाने के लिए 324 के तहत सीईसी को उसके पद पर उसी रीति रिवाज से हटाया जाएगा जिस रीति रिवाज से सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है, है ना। तो इसको हटाने के लिए संसद के दोनों सदन में प्रस्ताव पारित होंगे और राष्ट्रपति का एक आदेश जारी कर उसे पद से हटाया जाएगा। सीईसी को उसके पद से हटाए जाने के प्रभाव में क्या क्या पारित किया जाएगा, प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या में बहुमत द्वारा और उपस्थित मतदान करने वाले सदस्य में से कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा। सरल शब्दों में कहें तो ईसी और सीईसी को सिफारिश के आधार पर ही हटाया जा सकता है। कार्य संचालन में देखेंगे तो चुनाव आयोग सभी कार्य सर्वसम्मति से किए जाएंगे, है ना। ईसी और सीईसी की किसी राय के विषय पर मतभेद है तो निर्णय बहुमत के आधार पर किया जाएगा। तो हो जाएगा आपका इलेक्शन कमीशन के लिए जो इसके नियम है, पदावधि है, शर्तें हैं, वो है। अब ये जो विधेयक लाया जाएगा उसमें भी कुछ कमियां होंगी, उससे भी जुड़ी कुछ चिंताएं होंगी, तो हम देखेंगे तो इसमें क्या किया गया, भारत के मुख्य न्यायाधीश को चयन प्रक्रिया से बाहर करने का इसमें प्रावधान किया गया है ना। सत्तारूढ़ दल का इसमें वर्चस्व हो सकता है, निष्पक्षता या तटस्थता नहीं रहेगी, क्योंकि पहले क्या था कि सीजेआई भी रहता था, है ना, मुख्य न्यायाधीश रहता था और विपक्ष दल का नेता रहता था, थोड़ा जोर पड़ता था। लेकिन वर्तमान समय में विपक्ष दल का नेता तो है, लेकिन साथ ही साथ क्या है कि इनको हटा दिया गया है, तो इस वजह से कह सकते हैं कि निष्पक्षता और तटस्थता का अभाव है। पात्रता मानदंड में देखा जाए तो खोजबीन समिति की सिफारिशों पर विचार किए बिना सीईसी और ईसी के रूप में किसी व्यक्ति को नियुक्त कर सकती है, ना। ऐसे में खोज प्रक्रिया निरर्थक हो जाएगी। और ईसी सीईसी की स्वतंत्रता भी एक तरह से कह सकते हैं कि निष्पक्ष चुनाव आयोग की अवधारणा के विपरीत है।
आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि इसी को पद से हटाना है ना। तो इसमें क्या है कि अन्य दो चुनाव आयुक्तों को हटाने की प्रक्रिया को मुख्य चुनाव आयुक्त के हटाने की प्रक्रिया के समान बनाया जाना चाहिए, जिससे क्या होगा कि सदस्यों को समान संवैधानिक संरक्षण मिल जाए, बहुहितधारक दृष्टिकोण अपनाया जाए, प्रमुख न्यायविदों और सीजेआई, स्वतंत्र स्वतंत्र विशेषज्ञों, नागरिक समाज के सदस्यवाद को शामिल किया जाए, वरिष्ठता का सिद्धांत लाया जाए और व्यापक परामर्श के जरिए ही इनकी नियुक्ति की जाए, ये किया जा सकता है। चुनाव प्रक्रिया और सुधार के पहलू में क्या है कि इसमें हो गया इतना ज्यादा जरूरी, बस इतना है कि चुनाव प्रक्रिया के विशेष पहलू और उसमें सुधार के लिए एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है। किसके द्वारा? कार्मिक लोक शिकायत विधि एवं न्याय विभाग से संबंधित संसदीय स्थायी समिति ने। तो इसमें क्या किया, विश्लेषण किया गया है किस हिसाब से कि समान अथवा एक एकल मतदाता सूची के जरिए मतदाताओं की भारी भागीदारी और व्यापक प्रतिनिधित्व, उम्मीदवारी के लिए नामांकन के दौरान पारदर्शिता या जवाबदेही तथा चुनाव लड़ने के न्यूनतम आय। तो इसमें एक तरह से क्या सुधार के लिए एक रिपोर्ट जारी की गई है। तो इसमें एकल मतदाता सूची से क्या तात्पर्य है कि डेटाबेस में समेकित करके दोहराव की समस्या को दूर किया जा सकता है, है ना, चुनावी प्रक्रिया को सुव्यवस्थित किया जा सकता है। तो आ, वर्तमान में क्या है कि दो प्रकार की मतदाता सूचियां तैयार की जाती हैं, सामान्य मतदाता सूची और पृथक मतदाता सूची। तो इसमें क्या होता है कि सामान्य मतदाता सूची को ईसीआई द्वारा तैयार किया जाता है और पृथक को ईसीआई के राज्य निर्वाचन द्वारा, मतलब केंद्र से और राज्य से। तो इसमें क्या है कि अनुच्छेद दो सौ तीन सौ चौबीस के तहत ईसीआई में भारत में संघ और राज्य स्तर पर होने वाले चुनावों के आदि का संचालन करता है। और राज्य सचिव क्या करता है, राज्य निर्वाचन दो सौ तिरालीस के फर्स्ट के तहत स्थानीय निकायों, पंचायत, नगरपालिका में निष्पक्ष चुनाव करने का प्रयास कार्य जारी करता है। तो इसके लिए है। अब सीईआर को तैयार करने में आने वाली बाधाएं में क्या है, अस्थायी मतदाता सूची का भाव, चुनावी क्षेत्रों का परिसीमन, उसका समय पंद्रह बीस वर्षों में एक होना चाहिए, लेकिन अभी उसको लागू हटा दिया गया है ना। संवैधानिकता को चुनौती है, है ना। वर्तमान में अनुच्छेद तीन सौ पच्चीस के दायरे से ईसीआई द्वारा प्रस्तावित सीआर को लागू करना है, ये दायरे से बाहर है, है ना। तो इसमें सिफारिश की गई है। सिफारिश में क्या किया गया है कि पहले सभी कारकों पर विचार व्यापक योजना तैयार करनी चाहिए, है ना। संवैधानिक प्रावधानों का विचार करना चाहिए, असंघवाद के सिद्धांतों का पालन करना चाहिए, है ना। ईसीआई की मतदाता सूची के प्रयोग को प्रोत्साहित करने के लिए सहयोग करना चाहिए, है ना। विधिक प्रावधान या वैकल्पिक तंत्र स्थापित करना चाहिए जिससे यह सुनिश्चित हो कि आधार संख्या प्राप्त ना, गैर नागरिक में शामिल न हो पाए। चुनाव के लिए नामांकन दारित करते समय गलत घोषणाएं देने पर, है ना। जैसे वर्तमान में क्या है कि उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार निर्वाचक संचालन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार क्या है कि चुनावों में उम्मीदवार के लिए उनकी संपत्ति, देनदारियों, शिक्षक आदि के बारे में जानकारी देने एक शपथ पत्र दाखिल करना अनिवार्य है, है ना। आरपीए की धारा 125 ए के तहत यह एक झूठी जानकारी देना एक दंडनीय अपराध है। तो समस्याएं क्या है कि झूठे शपथ पत्र मतदाताओं को भ्रमित कर उनकी पसंद को प्रभावित करते हैं, इसलिए ये चुनाव प्रक्रिया की निष्पक्षता के लिए हानिकारक होते हैं। रिपोर्ट में जो सिफारिश दी गई उसमें क्या किया गया है कि शपथ पत्रों का सत्यापन जरूरी है, स्पष्ट रूप से इसे परिभाषित किया जाए ताकि झूठी घोषणा पत्र क्या है इसके बारे में बताया जाए, है ना।
अब जुर्माना केवल विशेष मामलों में ही लगाया जाए, इसे छोटी गलतियों पर नहीं लगाना चाहिए। अयोग्यता संबंधित मामलों का शीघ्र समाधान करना चाहिए, क्योंकि लंबे मुकदमाजी से मुकदमेबाजी से कानूनी प्रावधानों के इच्छित उद्देश्य को कमजोर कर देता है। और तीसरा क्या है, मतदान करने और चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु के बीच समानता स्थापित करना। तो वर्तमान में क्या प्रावधान है कि लोकसभा में अनुच्छेद चौरासी और विधानसभा में अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर के लिए चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है और राज्यसभा अनुच्छेद चौरासी और विधान परिषद अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर में चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु तीस वर्ष निर्धारित की है। तो इसमें मुद्दे क्या है कि लोकसभा में केवल दो दशमलव दो प्रतिशत सांसदों की ही आयु तीस वर्ष से कम है। भारत में मतदान की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष में समानता नहीं है। इसके कारण क्या होता है कि राजनीतिक क्षेत्र में भारत की युवा आबादी की भागीदारी कम है। इसी आय के अनुसार अठारह वर्ष के युवाओं से इन उत्तरदायित्व के निर्वहन और आवश्यक अनुभव की परिपक्वता की अपेक्षा करना सही नहीं है। तो इसमें जो सिफारिश की गई है उसमें क्या है कि विधानसभा में चलने न्यूनतम आयु जो निर्धारित की गई है उसको कम किया जाए, व्यापक नागरिक शिक्षा कार्यक्रम चलाया जाए, निर्णय निर्माण की प्रक्रियाओं में युवाओं की अधिकतम भागीदारी सुनिश्चित की जाए ताकि युवा संगठनों के मिलकर कार्य करना चाहिए, है ना। तो ये हो जाएगा। हमारा जो आज का पांचवा टॉपिक है वो है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम 2023। तो ये इसमें इसमें क्या बताया गया है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में अध्यादेश 2023 को प्रस्तावित किया गया है ना। तो इसमें क्या किया गया है कि दिल्ली के उपराज्यपाल एलजी को दिल्ली सरकार की तुलना में अधिक अधिक अधिकार प्रदान करता है। इस अध्यादेश में क्या है कि जीएनसीटीडी बनाम भारत संघ 2023 मामले में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद जारी किया गया है। तो इसके बारे में यह है। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय दिया है कि लोक व्यवस्था, भूमि और पुलिस को छोड़कर दिल्ली सरकार के पास राजधानी के अधिकांश सेवाओं पर पूर्ण नियंत्रण है, है ना। ध्यापक है कि दिल्ली में लोक व्यवस्था और भूमि और पुलिस सेवाओं के मामले में केंद्र सरकार के विशेषाधिकार है। और 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय दिया था कि एलजी के पास स्वतंत्र रूप से निर्णय लेने की शक्तियां नहीं है, वह मंत्रिपरिषद की सहायता से और परामर्श पर ही काम कर सकता है। तो ये हो गया। अब हम देखेंगे कि जो एनसीटी दिल्ली की शासन व्यवस्था है वो कैसे है। तो ये जिसे आप पता है दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश के रूप में वर्गीकृत किया गया अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के तहत, है ना। यूटी का प्रशासन सीधे राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक द्वारा किया जाता है। इसे विशेष दर्जा का विशेष दर्जे राज्य का प्राप्त है इसमें उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा। दिल्ली विधानसभा की शक्तियां जो हैं पुलिस, लोक व्यवस्था और भूमि को छोड़कर राज्य सूची एवं समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने की शक्ति है। साथ ही दिल्ली के समान विषयों पर कार्यकारी शक्तियां भी प्राप्त हैं। जीएनसीटीडी अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत दिल्ली विधानसभा और दिल्ली सरकार के कामकाज के लिए एक रूपरेखा तैयार की गई थी। तो ये हो गया था।
अब इस अधिनियम के मुख्य प्रावधान देखेंगे तो इसमें क्या बताया गया है आपके लिए कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण का गठन किया जाएगा, जिससे क्या होगा एलजी के इसका उद्देश्य क्या होगा कि सेवाओं से संबंधित कुछ मामलों पर दिल्ली के एलजी की सिफारिशें करना, है ना। एन डबल सी एस ए की कार्य प्रणाली को दिल्ली के मुख्यमंत्री तथा सदन के रूप में दिल्ली सरकार का प्रधान गृह सचिव और दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव होगा, जिससे क्या होगा कि दोनों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाएगी। एलजी की शक्तियाँ बताई गई हैं, जिसमें क्या है कि ऐसे मामलों में जो दिल्ली विधानसभा की विधायी क्षमता के बाहर है किंतु उन्हें एलजी को सौंपा गया है, है ना। तो इसमें क्या होगा कि एलजी पूर्णतः अपने विवेक से कार्य करेगा। ऐसे मामले जिनमें एलजी को कानून बनाने अपने विवेक से कार्य करना होगा और साथ ही साथ न्याय के अर्धन्यायिक कार्य करने की आवश्यकता होगी, ये सब अपने पूर्णतः विवेक से काम वो करेगा। और एलजी को प्रमुखता में क्या किया गया है कि एन डबल सी एस ए की सिफारिशों को स्वीकार कर सकता है या पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। मंत्रियों के मामलों के निपटान में क्या किया जा सकता है कि एलजी क्या कि उनकी राय के उसके समक्ष प्रस्तुत करना होगा, जिसमें दिल्ली की शांति व्यवस्था, की सरकार, सुप्रीम कोर्ट, राज्य सरकारों के बीच संबंध, विधानसभा सत्र को बुलाना, सत्रावसान, विघटन और इस मामले में एलजी अपने विवेकाधिकार से आदेश देना। और सचिवों के कर्तव्य भी निर्धारित किए गए हैं, जिसमें एलजी मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव के संज्ञान में लाने होंगे। अब इस अधिनियम में मुख्य समस्याएं क्या है? केंद्र सरकार की शक्तियां, है ना, दिल्ली में अधिकारियों के स्थानांतरण और पदस्थापन पर नियंत्रण करता है, है ना, जिससे क्या है कि दिल्ली सरकार बनाम भारत संघवाद 2023 के सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए निर्णय के विपरीत है, है ना। जवाबदेही की त्रिस्तरीय श्रृंखला है इसमें, जिसमें क्या होता है एन सी डबल एस ए के अधिकारियों के स्थानांतरण और पदस्थापना पर अधिकार प्रदान करने से जवाबदेही की त्रिस्तरीय श्रृंखला खंडित होती है। साथ ही साथ सामूहिक उत्तरदायित्व का उल्लंघन होता है। एलजी के विवेकाधिकार में वृद्धि होती है। विवादास्पद मामलों पर स्पष्टता न होने से राज्य सरकार और एक तरह से एलजी के बीच में विवाद होता रहता है। आगे की राह में देखेंगे तो जैसे यह ध्यान रखते हुए कि दिल्ली की प्रशासन प्रणाली लंबे समय से परिवर्तनशील रही है, तो इसे अधिक स्थायी प्रणाली बनाने के निम्नलिखित विचारों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। अलग अलग मॉडल, संघीय जिले के रूप में राजधानी, शहर राज्य के रूप में राजधानी और राज्य में एक शहर के रूप में राजधानी, साथ ही साथ एक पूर्ण राज्य के रूप में राजधानी के रूप में इसको डेवलप करना चाहिए, है ना। निर्णय का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, जिससे क्या हो कि दो स्तरीय महानगरीय प्रणाली का गठन किया जा सके। कार्य क्षेत्र का सीमांकन हो कि केंद्र सरकार के कार्यालयों और उनके अनुषंगिक कार्यालयों को केंद्रीय प्रशासन के अधीन किया जाता है, जबकि शेष एनसीटी को दिल्ली राज्य के अधीन किया जाता है। परिवर्तनकारी शक्तियां जिनमें प्रयोग से समुदाय पुलिस अधिकारियों के माध्यम से किया जा सकता है, वहीं दिल्ली दिल्ली पुलिस आपराधिक मामलों का निपटान कर सकती है। तो इस तरह से इसको सुधारा जा सकता है। हमारा जो आज, आज छठवां टॉपिक है।
वो क्या है, नॉन कॉन्फिडेंस मोशन यानी अविश्वास प्रस्ताव। इसके बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा, पर फिर भी इसमें जो बदलाव किए गए हैं उसके बारे में हम देखेंगे, जो इससे रिलेटेड न्यूज है। तो यह सुर्खियों में क्या है कि संसद के मानसून सत्र में क्या हुआ था कि मानसून सत्र में केंद्र सरकार के खिलाफ एक अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। तो हम थोड़ा अविश्वास प्रस्ताव के बारे में जानेंगे कि यह है क्या। यह एक विधायी प्रस्ताव है ना, इसमें केवल लोकसभा में पेश किया जाता है और इसके द्वारा विपक्ष सरकार की बहुमत और शासन कार्य को चुनौती दी जाती है, है ना। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में या उस सदन के, उस सदन में किसी सांसद द्वारा ही लाया जा सकता है। तो ये हो गया। संवैधानिक अनुच्छेद में लोकसभा के कार्य का संचालन जैसे किया जाता है उसके नियम है, जैसे अनुच्छेद 75(3 में इस नियम का वर्णन किया गया है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। लोकसभा के प्रक्रिया और कार्य संचालन नियमों के नियम एक सौ अंठानवे में मंत्रिपरिषद में अविश्वास प्रस्ताव से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। अविश्वास प्रस्ताव का आधार क्या होता है कि इसमें कोई आधार निर्धारित करने की आवश्यकता नहीं होती है। भाषण जब तक सदन द्वारा प्रस्ताव पेश करने की अनुमति नहीं दी जाती तब तक प्रस्ताव के समर्थन में कोई भी भाषण नहीं दिया जा सकता है ना। दोबारा प्रस्ताव क्या किया जाता है, एक अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होने और सदन पर उसे अस्वीकार कर दिए जाने के बाद उसी सत्र में दूसरा अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। तो ये हो गया। अब अविश्वास प्रस्ताव की सामान्य प्रक्रिया क्या है इसमें देखेंगे तो जब संसद के, जब सदन में विपक्षी दलों को लगता है कि सरकार के पास बहुमत नहीं है, है ना, परीक्षण करता है कि अविश्वास प्रस्ताव सही है या नहीं, है ना, सदस्य अविश्वास प्रस्ताव पेश करने के लिए सदन की अनुमति मांगता है। इसके बाद जो अविश्वास प्रस्ताव लाने के पक्ष में है उन, उनको क्या है, अध्यक्ष सदस्यों को बुलाता है। कम से कम 50 सदस्य अविश्वास प्रस्ताव लाने के पक्ष में सहमत व्यक्त करें और सदन में पेश करने की अनुमति तभी मिलती है। और अध्यक्ष की अनुमति मिलने की तारीख से 10 दिनों के भीतर सदन में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की जाती है। तो यह इसकी सामान्य प्रक्रिया हो गई। अब हम देखेंगे कि अविश्वास प्रस्ताव से संबंधित महत्वपूर्ण प्रभाव क्या है। अविश्वास प्रस्ताव पारित होने के बाद मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना होता है, जिससे क्या होता है, राजनीतिक शून्यता की स्थिति पैदा हो जाती है, है ना। राजनीतिक कार्यकारिणी को अचानक हटाने से प्रशासनिक भ्रम और नीतिगत अनिश्चितता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और साथ ही साथ क्या होता है कि राजनीतिक उद्देश्य राजनीतिक उद्देश्य से लाया गया अविश्वास प्रस्ताव संसद में समय के इष्टतम उपयोग को प्रभावित करता है, यानी समय बर्बाद करता है और राजकोष पर इससे बोझ भी बढ़ जाता है। तो ये इसके प्रभाव हो गए। निष्कर्ष में देखेंगे कि भारत के संसदीय इतिहास का पहला अविश्वास प्रस्ताव तीसरी लोकसभा में पेश किया गया था, जिस पर लोकसभा में चर्चा हुई थी। तब से अब तक कुल 26 अविश्वास प्रस्तावों पर चर्चा हो चुकी है। इनमें से 25 अविश्वास प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया गया है। वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में केवल एक बार अविश्वास प्रस्ताव के कारण सरकार को इस्तीफा देना पड़ा था। यह रिकॉर्ड सरकार की चुनौती देने के अवसर की व्यापकता और साथ ही भारत के लोकतांत्रिक प्रणाली की स्थिरता को भी दर्शाता है। तो ये हो जाएगा।
अब हम देखेंगे मध्यस्थता विधेयक, मीडी, मीडी, मीडिएशन बिल क्या होता है। तो इसमें दोनों सदनों में मध्यस्थता मध्यस्थता विधेयक 2023 पारित किया गया है ना, जिसका उद्देश्य है भारत में मध्यस्थता को वैकल्पिक विवाद समाधान के अमान्य तरीके के रूप में बढ़ावा देना, है ना। तो इसके बारे में क्या बताया गया है कि मध्यस्थता को परिभाषित करता है, है ना, जिसमें मध्यस्थता, मुकदमा, पूर्व मध्यस्थता, ऑनलाइन मध्यस्थता, सामुदायिक मध्यस्थता, सुलह या समान अर्थ की कोई पदावली हो। तो ये इसके बारे में है। तो इसमें ज़्यादा इसे जानने लायक नहीं है, बस इतना जान सकते हैं कि इसकी समय सीमा को इसके 120 दिनों में पूरा किया जाना होता है, है ना, और इसकी समय सीमा में पक्षों की सहमति से करीब करीब 60 दिनों तक बढ़ाया जा सकता है। भारतीय मध्यस्थता परिषद में है ना, इसके बढ़ावा देना मध्यस्थता को, साथ ही साथ एक मजबूत केंद्र के रूप में स्थापित करना और मध्यस्थों को पंजीकरण के नियम बताना। इसमें कौन कौन से एमसीआई में होंगे? एक अध्यक्ष, दो पूर्णकालिक सदस्य, एक अंशकालिक सदस्य और तीन पदेन सदस्य, बस ये इतना है। और ये विधिक सेवा प्राधिकरण उन्नीस सौ सतासी के तहत गठित प्राधिकरण की मध्यस्थता भी करता है। बाकी इसमें जानने लायक नहीं है, जितना जरूरी था वो मैंने आपको बता दिया। सेलिब्रिटीज, इन्फ्लुएंसर और वर्चुअल इन्फ्लुएंसर के लिए दिशा निर्देश। भारतीय विज्ञापन मानक परिषद ने डिजिटल इंडिया में इन्फ्लुएंसर द्वारा दिए जाने वाले विज्ञापनों हेतु व्यापक दिशा निर्देश जारी किए हैं ना। इसमें अन्य संबंधित तथ्य में देखेंगे कि भ्रामक विज्ञापनों और भ्रामक विज्ञापनों के समर्थन में रोकथाम के दिशा निर्देश पर विस्तार किया गया है ना। उपभोक्ता मामलों का विभाग जो है सक्रिय रूप से इस दिशा निर्देशों की निगरानी और कार्यान्वयन करेगा और साथ ही साथ नए निर्देश दिशा निर्देशों को उल्लंघन करने पर इन्फ्लुएंसर को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत दंडित किया जाएगा, है ना। सेलिब्रिटीज, इन्फ्लुएंसर और वर्चुअल इन्फ्लुएंसर के लिए एक प्रमुख प्रावधान दिया जाएगा। सभी के लिए दिशा निर्देश रहेंगे। प्रकटीकरण, विज्ञापनदाता और इन्फ्लुएंसर के बीच सभी भौतिक संबंधों जैसे मौद्रिक एवं अन्य पारितोषिक, निःशुल्क उत्पाद आदि का खुलासा करना होगा। यथोचित उत्तरदायित्व दिया जाएगा जिसकी गहन समीक्षा करने और सुनिश्चित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, है ना। स्वास्थ्य से संबंधित इन्फ्लुएंसर में क्या दिया जाएगा कि प्रमाणीकरण को बताना, डिस्क्लेमर को जारी करना और फिनफ्लुएंसर के लिए क्या किया जाएगा कि पंजीकरण भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड में पंजीकरण के बाद ही वे बैंकिंग, वित्तीय सेवाओं और बीमा जैसे विषयों पर निवेश संबंधी सलाह दे सकते हैं। मतलब क्या होता है कि वर्तमान समय में देखेंगे कोई भी आपको शेयर मार्केट के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए और जीवन बीमा के लिए, बैंकों में इन्वेस्ट करने के लिए, तो बैंकिंग संबंधी जो सलाह दे होती है उसमें क्या होता है कि आप तो एक तरह से इन्फ्लुएंस कर देते हैं लोगों को और लोग अपना पैसा लगा रहे हैं, सही जगह नहीं लगा रहे हैं, आपको उतनी जानकारी नहीं है, बस ये है कि आप फेमस है तो आपकी बात सुन के वो कर रहे हैं। लेकिन जब आपके पास पर्याप्त जानकारी रहेगी, आपके पास जब लाइसेंस रहेगा ये करने के लिए, तभी आप इन्फ्लुएंस कर पाएंगे। तो जिससे क्या हो रहेगा, लोगों का पैसा भी सुरक्षित रहेगा, भ्रामक जानकारियां भी मार्केट में नहीं फैलेंगी और साथ ही साथ एक तरह से उपभोक्ता का संरक्षण भी होगा।
इस दिशा निर्देश की आवश्यकता क्यों है? ये उपभोक्ताओं के निर्णय को प्रभावित करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि अगर कुछ सेलिब्रिटीज क्या होते हैं कि इन्फ्लुएंसर पर लोग विश्वास करते हैं, जिससे वो जो भी कहते हैं वो चीज़ का प्रचार करते हैं, लोग उसका अनुसरण करते हैं, जिससे क्या होता है वित्तीय क्षति बढ़ जाती है। जैसे वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो ड्रीम इलेवन, लीग इलेवन, इनमें क्या है कि कुछ सेलिब्रिटीज है ना, और जैसे अब बड़े बड़े क्रिकेटर भी इनके एक तरह से इन्फ्लुएंसर करते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि भोले भाले जैसे जो जनता होती है वो सेलिब्रिटीज को फॉलो करती है, तो उनके चक्कर में पैसा लगाते हैं, तो कुछ कम लगाते हैं कुछ ज़्यादा लगा देते हैं, जिससे उनको बहुत ही लंबा नुकसान हो जाता है, जिससे वित्तीय क्षति हो जाती है। तो इससे क्या होता है, चिंताएं उत्पन्न होती है, है ना, तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं और नकारात्मक परिणाम परिणाम हो जाते हैं। इन्फ्लुएंसर के प्रभाव क्षेत्र का विस्तार करना है ना, इनका तीव्र से प्रसार हो रहा है। 2025 तक लगभग 2800 करोड़ रुपए तक का इनका कह सकते हैं कि मूल्य हो जाएगा। प्रचार गतिविधियों के लिए सोशल मीडिया का उपयोग निरंतर बढ़ रहा है, जिससे इसको नियंत्रित करना जरूरी है। सेलिब्रिटीज और इन्फ्लुएंसर के लिए स्पष्टता निर्देश जारी करना ताकि ये सामाजिक उत्तरदायित्व को समझने में सहायता करें और भ्रामक मार्केटिंग ना करें, ठीक हो जाएगा। हमारा जो नौवां आज का टॉपिक है आपका है कि जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023, तो ये हो जाएगा। तो इससे पहले हम देखेंगे भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त। तो इसकी उत्पत्ति 1961 में स्थापित किया गया था इसे, है ना, गृह मंत्रालय के अंतर्गत ये आता है। और इसका कार्य क्या है कि जनगणना का संचालन करना, जन्म मृत्यु पंजीकरण के कार्यान्वयन की निगरानी करना। रजिस्ट्रार जनरल जो होता है भारत के जनगणना आयुक्त को जन्म और मृत्यु पंजीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के तहत भारत के रजिस्ट्रार जनरल के रूप में नामित किया जाता है। तो ये हो जाएगा। तो इसकी पृष्ठभूमि देखेंगे हम कि जन्म एवं मृत्यु पंजीकरण अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर उन्नीस सौ उनहत्तर के साथ इसके मुख्य उपबंधों पर नजर डालेंगे तो यह भारत में जन्म और मृत्यु के विनियमन और पंजीकरण का प्रावधान करता है। और यह अधिनियम का, के कार्यान्वयन हेतु भारत के रजिस्ट्रार जनरल की नियुक्ति का प्रावधान करता है। राज्य, जिला और स्थानीय स्तर पर लागू करने के लिए क्रमशः मुख्य रजिस्ट्रार, जिला रजिस्ट्रार और रजिस्ट्रार की नियुक्ति की जाएगी, है ना। रजिस्ट्रार से किसी भी व्यक्ति के जन्म या मृत्यु से संबंधित प्रमाण पत्र प्राप्त करने की सुविधा प्रदान करता है ना। बच्चे के नाम के बिना भी जन्म प्रमाण पत्र किया जा सकता है। जन्म और मृत्यु का पंजीकरण समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, है ना। और वर्ष 2019 में राष्ट्रीय स्तर पर जन्म और मृत्यु आंकड़ों का पंजीकरण जो क्रमशः स्तर था उसका तिरानवे परसेंट से बानवे परसेंट था, है ना। और वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर के अधिनियम को अभी तक संशोधित नहीं किया गया, इसलिए निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए नया संशोधन लाया जाना जरूरी है। तो ये हो गया। अब इसके डेटाबेस में क्या है कि डेटाबेस जो होता है वो भारत के रजिस्ट्रार जनरल के पास रहता है, जिसके राष्ट्रीय डेटाबेस बनाए रखेगा। इलेक्ट्रॉनिक प्रमाण पत्र दिया जाता है, आधार से लिंक वर्तमान समय माता पिता की सूचना देने वाला आधार कार्ड नंबर दर्ज किया जाएगा और कनेक्टिंग डेटाबेस होगा, जन्म प्रमाण पत्र का उपयोग होगा और साथ ही साथ अपीली प्रक्रिया भी इसमें की जाएगी। इस अधिनियम से संबंधित चिंताएं में देखेंगे कि यह मूल अधिकार के विरुद्ध है, है ना। जैसे क्या होता है कि जन्म प्रमाण के बिना स्कूल में प्रवेश न देना, अनुच्छेद इक्कीस के तहत स्कूली स्कूल शिक्षा के मूल अधिकार का उल्लंघन हो सकता है।
और क्या है, आयु संबंधी एकमात्र निर्णायक प्रमाण पत्र, निगरानी की स्थिति, तो इससे दिक्कत हो सकती है। निष्कर्ष में देखेंगे कि अपने कार्यान्वयन के दौरान यह अधिनियम ई गवर्नेंस में मदद करेगा। यद्यपि अधिनियम के तहत डेटाबेस को डेटा के व्यवस्थित संग्रह है ना के रूप में परिभाषित किया जाएगा, फिर भी उपयुक्त मुद्दे से निपटने के लिए सरकार द्वारा गोपनीयता और निगरानी से संबंधित कानूनों को मजबूत करने की आवश्यकता है। तो ये हो जाएगा। अब हमारी संक्षिप्त सुर्खियों में देखेंगे प्रेस और पत्रिका पंजीकरण विधेयक 2023। तो ये क्या है कि इस विधेयक का उद्देश्य प्रेस प्रेस और पुस्तक पंजीकरण के अधिनियम अठारह सौ सड़सठ को प्रोत्साहित करना, जिससे देश में प्रिंट और प्रकाशन उद्योग के पंजीकरण को शासित करता है। तो इसके मुख्य प्रावधान में क्या है कि एक प्रेस रजिस्ट्रार जनरल को नियुक्त करेगा, है ना, या आतंकवादी और गैर कानूनी गतिविधियों से जुड़े अपराधों के दोष व्यक्ति के लिए पत्रिकाएं प्रकाशित करने को प्रतिबंधित करेगा, है ना। कुछ कृत्यों को अपराधों के श्रेणी से हटा दिया गया है, उदाहरण के लिए आपराधिक मामलों की अनुचित घोषणा आदि। भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष की अध्यक्षता में एक अपीली बोर्ड का प्रावधान किया गया है ना। पंजीकरण देने से इंकार करने, जुर्माना लगाने या पंजीकरण में निलंबन रद्द करने के खिलाफ अपीलों की सुनवाई करेगा। किताबें जो आरपीबी विधेयक 2023 के 2023 के दायरे से बाहर कर दिया गया है, इसका कारण यह है कि एक विषय के रूप में पुस्तकों का प्रबंधन शिक्षा मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। अब विधेयक का महत्व क्या है कि पत्रिकाओं के पंजीकरण से प्रक्रिया को सरल बनाता है, मीडिया को स्वतंत्रता बनाए रखता है और साथ ही साथ विशेष रूप से छोटे और मध्यम स्तर के प्रकाशकों के लिए ईज ऑफ डूइंग बेहतर को, को बेहतर बनाता है। अब है लास्ट अपना जो टॉपिक है अधिवक्ता संशोधन विधेयक 2023। तो ये क्या है कि राज्यसभा में अधिवक्ता विधेयक 2023 को पारित कर दिया गया। इसके जरिए टाउटिंग के कृत्य को दंडनीय बनाया है। साथ ही साथ विधि व्यवसाय अधिनियम अठारह सौ उन्यासी के कुछ अप्रचलित प्रावधानों को निरस्त भी किया गया है। अब विधेयक का प्रावधान क्या है कि विधेयक के प्रावधान में किया गया है कि प्रत्येक हाईकोर्ट और जिला न्यायाधीश टाउट्स की सूची तैयार करना और प्रकाशित करना, टाउट्स की सूची में नामित ऐसे व्यक्तियों को न्यायालय परिसर में प्रवेश करने से वर्जित किया जाएगा। टाउट्स क्या होता है, एक प्रकार का ब्रोकर होता है जो क्लाइंट को भुगतान से पहले वकील उपलब्ध कराता है। तो ये हो जाए। इस तरह से हमारा ये आज का Polity एंड गवर्नेंस का चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके आगे का जो भी है वो हम कल के वीडियो में आपको उपलब्ध कराएंगे। तो उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा और इससे आप लोगों को मदद मिली होगी। तो आप अपना प्यार इसी तरह बनाए रखें और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें जिससे उनको भी ये लाभ मिल सके। धन्यवाद आप सभी लोगों का बने रहने के लिए।